मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? चलिए देखिए, आज पंकज सर का थोड़ा तबीयत ठीक है, ख़राब है, सर दर्द कर रहा था, इसलिए कैप्सूल क्लास आज की हम ले रहे हैं, ठीक है। और कैप्सूल क्लास आप लोग लेते हैं, पहले ये कमेंट करके बताइए कि सभी लोग उसका नोट्स भी बनाते हैं, रिवीजन भी करते हैं कि नहीं, या फिर बस क्लास ही ले लेते हैं। कैप्सूल क्लास का पंकज सर बताए थे कि आपको एक अलग से कॉपी रखकर ये जो कैप्सूल क्लास का जितना क्वेश्चन बताया जाता है आपको, रेगुलर आपको नोट्स अच्छे से बना लेना है और उसका भी रिवीजन करना है, ठीक है। तो अभी तक अगर आप नहीं बना रहे हैं तो अभी से भी आप कैप्सूल क्लास का नोट्स बनाते चलिए। एक कॉपी पर करना क्या है, उसको आपको लिखते चलना। और हाँ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, जो कैप्सूल क्लास में आपको होमवर्क दिया जाता है एच डब्ल्यू, उसको भी आपको करना है सॉल्व। ये नहीं कि हाँ बस होमवर्क मिल गया तो मिल गया, ठीक है, उसको भी करना है। चलिए देखिए क्वेश्चन हम देखते हैं आज का। देखिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉनों के अनुगमन वेग से आप क्या समझते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन देखिए सबको पता है कि जो चालक में बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉन होते हैं धातु में, उनमें उन पर नाभिक का आकर्षण बल बहुत कम होता है, इन्हें क्या बोलते हैं? मुक्त इलेक्ट्रॉन। जब इन्हें हम बाह्य वैद्युत क्षेत्र से जोड़ते हैं, मतलब बाहर से हम इनको वैद्युत ऊर्जा देते हैं, तो ये क्या करते हैं, ऊर्जा ग्रहण करके चालक में गति करने लगते हैं, उसी को क्या कहते हैं हम? अनुगमन वेग। मतलब हम कह सकते हैं कि देखिए अनुगमन वेग वह वेग होता है, अनुगमन वेग वह वेग होता है होता है जिसमें, ठीक है, जिसमें अनुगमन वेग वह वेग होता है, या तो हम लिख सकते हैं जिससे जिससे चालक के चालक के मुक्त इलेक्ट्रॉन मुक्त इलेक्ट्रॉन बाह्य वैद्युत क्षेत्र वैद्युत क्षेत्र के प्रभाव से प्रभाव से प्रभाव से क्या होंगे? माइनस सिरे से देखिए इलेक्ट्रॉन है तो ज़ाहिर सी बात है प्लस की ओर जाएँगे तो हम लिखेंगे माइनस से प्लस सिरे की ओर, प्लस सिरे की ओर गति करते हैं, गति करते हैं, ठीक है। इसे वी से व्यक्त करते हैं, व्यक्त करते हैं। इसे क्या करते हैं? वीडी से व्यक्त करते हैं। देखिए अनुगमन वेग वह वेग होता है जिस वेग से चालक के जो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, जब उन्हें बाएँ वैद्युत क्षेत्र बाएँ सेल से जोड़ा जाता है तो वो क्या करते हैं, उसके प्रभाव में माइनस से प्लस सिरे की ओर, मतलब माइनस सिरे से प्लस सिरे की ओर क्या करते हैं, वो गति करते हैं। और इसे जो अनुगमन वेग है इसे हम किससे व्यक्त करते हैं? वीडी से व्यक्त करते हैं, वीडी से व्यक्त करते हैं, वीडी से व्यक्त करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अगला देखिए आपका है क्या क्वेश्चन, किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर तथा मुक्त इलेक्ट्रॉन के अनुगमन वेग में संबंध लिखना है। विभवांतर तथा मुक्त इलेक्ट्रॉन के अनुगमन वेग मतलब वीडी, भी और वीडी में संबंध लिखना है। तो देखिए हमको संबंध सूत्र जो होता है, देखिए वी डी इज इक्वल, ये याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। ई वी टाउ अपान कितना होगा, यम यल, क्या हो जाएगा, यम यल। यही संबंध सूत्र होता है। अब इसमें आप ये बता देंगे कि कौन क्या है। जैसे देखिए वी डी क्या है हमारा, यह देखिए अनुगमन वेग है। क्या है, अनुगमन वेग, अनुगमन वेग है। ई क्या है हमारा, ई देखिए इलेक्ट्रॉन का आवेश है। ई क्या है देखिए, ई हमारा देखिए इलेक्ट्रॉन का आवेश, इलेक्ट्रॉन का आवेश सबको पता है एक दशमलव छह गुणे दस के पावर माइनस उन्नीस कूलाम होता है। टाउ क्या है, टाउ, टाउ सबको पता है, टाउ क्या है, श्रांति काल। श्रांति काल क्या होता है, देखिए श्रांति काल होता है दो क्रमागत टक्करों के बीच का लगा समय क्या कहलाता है, श्रांति काल। और यम क्या है, देखिए यम इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, द्रव्यमान है। और यल क्या है, चालक की लंबाई, चालक की लंबाई है, ठीक है। तो ये देखिए संबंध सूत्र लिखना था कि क्या संबंध है, ठीक है, वीडी और किसमें, भी में। अच्छा भी लास्ट आपका देखिए भी क्या है, भी देखिए विभवांतर है, ठीक है। तो देखिए अनुगमन वेग और विभवांतर में ये संबंध हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला पॉइंट। अगला देखिए हमारा जो है, धारा घनत्व से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक लिखिए। धारा घनत्व से आप क्या समझते हैं, धारा घनत्व का मात्रक भी लिखना है। क्या लिखना है, मात्रक। धारा घनत्व का मात्रक लिखना है। तो देखिए धारा घनत्व से क्या समझते हैं भाई, धारा घनत्व देखिए धारा घनत्व होता है, देखिए किसी चालक के एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित धारा को क्या कहते हैं, धारा घनत्व कहते हैं। एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित धारा को क्या कहते हैं, धारा घनत्व। तो हम कहेंगे किसी चालक, किसी चालक के एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित प्रवाहित धारा को धारा को धारा घनत्व कहते हैं, धारा घनत्व कहते हैं। इसे जे से व्यक्त करते हैं, जे से व्यक्त करते हैं, ठीक है, व्यक्त करते हैं। मतलब देखिए किसी चालक के एकांक क्षेत्रफल जिसमें एकांक शब्द जुड़ जाता है उसका मतलब सीधे से होता है, उसे हमें भाग देना है। उसका क्या करना है, हमें भाग देना है। एकांक शब्द जुड़ने का मतलब ही क्या होता है, भाग देना। एक भाग देते हैं तभी एक का मान आता है। तो देखिए जे बराबर क्या आ जाएगा, धारा आई बटे क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल ए। धारा आई के बटे क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। और इसका हम मात्रक लिखेंगे तो मात्रक देखिए क्या हो जाएगा, इसका मात्रक देखिए पूछा है, आई का मात्रक क्या हो जाएगा, एम्पियर।
प्रति, इसका क्या हो जाएगा? मीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल का मात्रक क्या हो जाएगा? मीटर स्क्वायर, एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। तो देखिए इसका परिभाषा हम ऐसे भी लिख सकते हैं, भाग दिया गया तो हम लिख सकते हैं किसी चालक में प्रवाहित धारा और उसके अनुप्रस्थ क्षेत्रफल या क्षेत्रफल के अनुपात, धारा और क्षेत्रफल के अनुपात को भी धारा घनत्व कह सकते हैं, या तो जिसका भाग देते हैं उसको हम एकांक नाम दे देते हैं। एकांक क्षेत्रफल से प्रवाहित धारा को क्या कहते हैं? धारा घनत्व कहते हैं। वैद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होगा और क्षेत्रफल का मात्रक क्या हो जाएगा? मीटर स्क्वायर, एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। क्लियर है? चलिए आगे देखिए चलते हैं। आवेश वाहकों की गतिशीलता की परिभाषा बताइए और इसका मात्रक भी लिखिए। आवेश वाहकों की गतिशीलता, ठीक है। तो देखिए एक आवेश वाहक का जो गतिशीलता होता है, जब वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या होगा? एकांक होगा। वैद्युत क्षेत्र का मान एक होगा, तब उसमें जो अनुगमन वेग होगा उसे क्या कहते हैं? गतिशीलता कहते हैं। आवेश के अनुगमन वेग को क्या कहेंगे? गतिशीलता कहते हैं। जबकि वैद्युत क्षेत्र का मान क्या हो? एक हो, एकांक हो। तो हम देखिए इसमें लिखेंगे एकांक वैद्युत क्षेत्र में, एकांक वैद्युत क्षेत्र में, क्षेत्र में आवेश के अनुगमन वेग, अनुगमन वेग को गतिशीलता कहते हैं। क्या कहते हैं? गतिशीलता कहते हैं, गतिशीलता कहते हैं, ठीक है। और इसे हम व्यक्त करते हैं, इसे म्यू से व्यक्त करते हैं। क्या करते हैं इसे हम? इसे हम देखिए म्यू से व्यक्त करते हैं। तो म्यू बराबर देखिए क्या आ जाएगा, म्यू बराबर देखिए अनुगमन वेग बटे ई हो जाएगा, अनुगमन वेग अपान ई हो जाएगा, अनुगमन वेग अपान ई। एकांक वैद्युत क्षेत्र में आवेश के अनुगमन वेग को आवेश की गतिशीलता कहते हैं। इसे हम ई से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं? ई से। और इसका मात्रक देखिए क्या आ जाएगा, देखिए मात्रक देखिए आ जाएगा मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट सेकेंड। क्या हो जाएगा? वोल्ट सेकेंड, ठीक है, मीटर स्क्वायर प्रति वोल्ट सेकेंड। क्लियर है?
चलिए तो देखिए एकांक वैद्युत क्षेत्र मतलब वैद्युत क्षेत्र का मान एक कर देंगे, तब उसमें जो अनुगमन वेग होगा उसी को हम क्या कहते हैं, गतिशीलता कह देते हैं, जब वैद्युत क्षेत्र का मान एक होता है। क्लियर है? नेक्स्ट देखिए, अगला देखिए क्या है। किसी चालक के मुक्त इलेक्ट्रॉन के श्रांति काल पर ताप का प्रभाव क्या होता है? देखिए श्रांति काल क्या होता है, दो इलेक्ट्रॉन जब गति करते हुए आपस में टकराते हैं, दो इलेक्ट्रॉन जब गति करते हुए आपस में टकराते हैं तो उसमें जो समय लगता है, टकराने में जो समय लगता है, दो क्रमागत टक्करों के बीच का जो समय होता है उसे क्या बोलते हैं, श्रांति काल। अब ताप बढ़ाएँगे, ताप बढ़ाएँगे तो वेग बढ़ेगा, और वेग बढ़ेगा तो मतलब कि उसका जो श्रांत श्रांति काल है वो क्या होगा, वो कम हो जाएगा। श्रांति काल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो देखिए हम लिखेंगे ताप बढ़ाने पर, ताप बढ़ाने पर इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ जाता है, बढ़ जाता है, जिससे श्रांति काल श्रांति काल घट जाता है। घट जाएगा ना, जब वेग बढ़ जाएगा तो जो उसको अधिक समय में टकराना है दूसरे इलेक्ट्रॉन से, वेग बढ़ जाएगा तो वो जल्दी जल्दी टकराएगा, और टकराने के समय को ही क्या कहते हैं, श्रांति काल। तो जब वेग बढ़ जाएगा तो उसके टकराने का समय कम हो जाएगा, ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। ठीक है। ताप वृद्धि के साथ धातु की प्रतिरोधकता में वृद्धि की व्याख्या कीजिए, मतलब बताना है कि वृद्धि होती है कि नहीं। ताप वृद्धि के साथ धातु की प्रतिरोधकता में वृद्धि बताना है, होता है कि नहीं। तो देखिए हम ये भी बढ़ जाता है, ताप बढ़ाने पर, ताप बढ़ाने पर धातु की प्रतिरोधकता प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। क्या हो जाती है, बढ़ जाती है।
प्रतिरोधकता क्या होती है? बढ़ जाती है, सबको पता है। उपधातु की प्रतिरोधकता क्या होती है? घटती है। अधातु है तो उसका ताप बढ़ाइए चाहे घटाइए, उससे कोई मतलब नहीं, कोई फर्क नहीं है, ठीक है। धातु रहेगा तो प्रतिरोधकता क्या होगा? बढ़ जाएगा। अब देखिए, किसी चालक की विशिष्ट चालकता से क्या, विशिष्ट चालकता क्या है? विशिष्ट चालकता का अंतरराष्ट्रीय पद्धति में मात्रक लिखना है भाई। किसी चालक का विशिष्ट चालकता क्या है, ठीक है। तो देखिए हम लिखेंगे विशिष्ट प्रतिरोध के, विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को, व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता, चालकता कहते हैं। इसे सिग्मा से व्यक्त करते हैं, व्यक्त करते हैं, ठीक है। तो देखिए अब सिग्मा बराबर क्या आ जाएगा भाई? सिग्मा बराबर आ जाएगा वन अपान रो, यही आ जाएगा। और मात्रक देखिए इसका क्या हो जाएगा, मात्रक देखिए रो का मात्रक होता है ओम मीटर, अब ये नीचे है तो क्या आ जाएगा? Ohm inverse metre inverse, ohm inverse और मीटर इनवर्स, क्लियर है, ये आ जाएगा। देखिए विशिष्ट प्रतिरोध का उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा? विशिष्ट चालकता, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अब आपका देखिए होमवर्क है भाई, और होमवर्क हम बार बार कहते हैं आप करिए जरूर। होमवर्क को कॉपी पर अपने नोट्स से देखकर या तैयार है तो वैसे करिए। क्या करना है, वैद्युत परिपथ संबंधी किरचॉफ के दोनों नियम का समुचित आरेख बनाकर समझाइए। किरचॉफ के दोनों नियम को, ठीक है, समुचित आरेख बनाकर समझाना है। ये आपको अपने कॉपी पर करना है, जो कॉपी बनाया है कैप्सूल क्लास का उस पर होमवर्क डालकर करना है। और इसका आंसर सबको कमेंट बॉक्स में बताना है। किरचॉफ का प्रथम नियम किसके संरक्षण पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण के नियम पर, संवेग संरक्षण के नियम पर, आवेश संरक्षण के नियम पर या द्रव्यमान संरक्षण के नियम पर। इसका सबको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है, ठीक है। तो ये देखिए आपके आज के थे कैप्सूल क्लास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मिलते हैं नेक्स्ट कैप्सूल क्लास में और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर, ठीक है। तो आप लोग रिवाइज करते रहिए, तैयार करते रहिए, क्योंकि रिवीजन और तैयारी ही जरूरी है, ठीक है। चलिए।